हेलो फ्रेंड्स, Saini terrace में आप लोगों का स्वागत है। मैं amarjeet और आप देख रहे हो SainiTerraceKitchenGarden। तो देखिए, सब्जियां जो समर की हैं अभी लगाने का टाइम चल रहा है, लग रही हैं सब्जियां, किसी की उग गई हैं, कोई लगा रहा है, तो टाइम चल रहा है सब्जी लगाने का। तो आप भी जो सब्जियां अभी नहीं लगाई हैं और लगा लीजिए जल्दी से, कहीं फिर देर ना हो जाए। जैसे कि गर्मियां ज़्यादा पड़ने लगती हैं तो फिर उन सब्जियों पर फ्रूटिंग में थोड़ी दिक्कत आती है ज़्यादा गर्मी में। तो कुछ सब्जियों में देखिए टमाटर भी आती है। टमाटर की क्या होता है कि ज़्यादा गर्मी पर उसमें ग्रोथ तो अच्छी हो जाती है, फ्लावरिंग फ्रूटिंग नहीं होती है। फ्रूटिंग नहीं होती है ज़्यादा गर्मी में। जब लुएँ चलने लगती हैं तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगती है। तो अभी उनको लगा लीजिए। मेरे पास भी देखिए कुछ पौधे ऐसे हैं, पौध लगी हुई है काफ़ी सारे मेरे गार्डन में अपने आप से उगी हुई है किचन वेस्ट से, और कुछ पौध मैं ने लगाई है। ये मैंने काफ़ी टाइम लगा पहले लगाई थी सर्दी में, दिसंबर में, जनवरी में शायद। तो जनवरी की मेरे पास कुछ पौधे लगे हुए हैं और कुछ पौधे मेरे पास अभी आ, कुछ उग रहे हैं, तो मैं इनको निकाल निकाल कर लगा रही हूँ। और ये देखिए, ये किचन वेस्ट मैंने कई दिन से इसको घुमाया नहीं था, जैसे बीच बीच में चलाते रहते हैं इसको, तो मेरे ध्यान नहीं रहा इसको घुमाना। तो इसमें देखिए आलू बाहर निकल आए हैं उगकर। किचन का जो वेस्ट डाला हुआ था वैसे कंपोस्ट हो गया है, लेकिन कुछ पीस मोटे जो हम डाल देते हैं, जैसे मैंने आलू डाल दिया होगा कटा हुआ, देखिए और कैसे उग आया है ये, और बाहर निकल आया है इसमें से उगकर, तो कमाल होता है। देखिए ये भी किचन वेस्ट का, और इसमें से देखिए पौधे अपने आप ही बाहर आ जाते हैं। तो किचन वेस्ट अच्छा बना है। मैंने सर्दी में, ज़्यादा सर्दी थी जब, तब इसको डाला था इसमें बनाने के लिए, और ये देखिए ये भी अच्छा बन गया है। तो तो मैं टमाटर की बात कर रही थी, तो टमाटर को मैं लगा रही हूँ आज फिर, क्योंकि मैं निकाल रही हूँ और पौध जो उगी हुई है उसी को, और इसमें उगने लग रही है। देखिए ये बीन्स, जो लॉन्ग बीन्स मैंने डाली थी वो उग रही है इस कंटेनर में। और जो टमाटर की पौध मेरे पास लगी हुई है उसको मैं आज एक जुगाड़ करके लगाऊंगी, और वो जुगाड़ अभी आपको दिखा रही हूँ मैं, क्योंकि जो टमाटर हैं उनको तो देखिए मेरे पास कई तरह के टमाटर हो रहे हैं जी। कुछ तो ऐसे हैं जिनके ऊपर फ्रूटिंग आ रही है, कुछ ऐसे हैं अभी उग रहे हैं पौध, और कुछ ऐसे हैं जिन पर फ्लावरिंग हो रही है। तो इस तरह चलता रहता है, किसी पर फ्रूटिंग किसी पर फ्लावरिंग। तो इस तरह से हमें आगे पीछे से लगा लेने चाहिए, तो हमें अच्छी फ्रूटिंग फिर मिलने लगती है। और ये देखिए ये जुगाड़ है, क्योंकि ये मैंने इसमें सीमेंट भर के नीचे ईंट पत्थर जो भी टुकड़े फुकड़े से भर दिए थे इसमें, तो वो भरकर फिर ऊपर सीमेंट डाल दिया था। तो पहले इसमें सुराख थे नीचे पानी ड्रेनेज के लिए, तो अब मैंने ये सुराख ऊपर कर दिए हैं देखिए, क्योंकि मैंने हाफ इसको सीमेंट डालकर नीचे जो।
मैंने ईंटें टुकड़े डाले थे पत्थर, वो भरकर और ऊपर से मैंने सीमेंट डाल दिया था। तो चार पाँच दिन पहले मैंने इसको बनाया था, एक बरसात भी हो गई है इसके ऊपर। अब मैं इसमें थोड़ी सी मिट्टी डाल रही हूँ नीचे और ऊपर डालूँगी थोड़ा सा सूखा किचन वेस्ट। किचन का जो वेस्ट कचरा होता है छिलका, उसको मैंने सुखा कर रखा है दो दिन। ये देखिए, कुछ इसमें गीला भी आज का डाल दिया है मैंने और कुछ ड्राई है, कुछ गीला है। तो मैं ये डाल देती हूँ इसमें और नीचे मिट्टी डाल दी है ताकि ये इसके संपर्क में आकर फिर डिकम्पोज हो जाए और जो मैं पौधा लगाऊँगी इसमें उस पौधे को भी न्यूट्रिशन मिल जाए। तो ऊपर मैं थोड़ी सी अभी देखिए कल ही बरसात हुई थी तो इसमें गीली मिट्टी गीली मिट्टी डाली जाएगी तो उसकी वजह से मैं पानी भी नहीं दे पाऊँगी क्योंकि ज़्यादा गीली मिट्टी है अभी। और ये देखिए मैं ये पौध मैंने लगाई हुई थी पहले तो ये जो पौधे टेढ़े नीचे गिर गए हैं, देखिए ये खड़े नहीं हो रहे तो इनको मैं वहाँ सपोर्ट मिलेगी। और ये उस जो मैंने पिलर लगाया है उसके सहारे ऊपर बेल इनकी चल जाएगी। देखिए कितनी गीली मिट्टी पड़ी है अभी, गारा सा हुआ है क्योंकि बरसात होके हटी है और ज़्यादा ही पानी बरसा है तो इसलिए इसको मैं इसमें गीली मिट्टी में ही टमाटर के पौधों को लगा दूँगी। तो वीडियो अच्छा लगता है please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और इस तरह हमें जुगाड़ करने पड़ते हैं। जब हमारे पास कंटेनर नहीं होता है, कोई ग्रो बैग नहीं होता है खाली तो हमें पौधे तो देखिए लगानी है, क्योंकि पौधे होते रहते हैं तो अगर नहीं लगाएँगे उनको तो फिर गार्डनिंग कैसी होगी? तो पौधे निकलते रहते हैं और मैं लगाती रहती हूँ तो इस गीले गारे से मैं ही मैं लगा दूँगी इनको, हो जाएँगे ये अच्छे से क्योंकि मॉइस्चर तो इनको मिल ही रहा है तो ये अच्छे चल जाएँगे इसमें। और आप भी इसी तरह अगर आपके पास भी कोई कंटेनर पड़ा है तो इसी तरह लगा सकते हैं, क्योंकि मैं, मैंने इस पिलर को क्यों बनाया है सीमेंट डाल के, क्योंकि मैं इसमें रस्सियाँ बांधूँगी, बेलों के लिए रस्सियाँ बांधनी है मुझे तो इसलिए मैंने इसमें ये डालकर और इसमें ये खड़ा कर दिया है। पाइप है ये, पर्दे लगाने वाला पाइप था पुराना निकला हुआ घर से, तो ये पाइप मैंने इसमें खड़ा करके और इसको बनाया है। और अब ये देखिए इसके साथ साथ ही ये खड़े हो जाएँगे और इसके साथ मैं इनको बाँध दूँगी तो ये इसके सहारे इसकी टमाटर के पौधे चल जाएँगे। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया? अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो तो फिर वीडियो को लाइक कर देना। और देखिए ये मैंने पहले लगाए थे इधर, ये कद्दू का पौधा है, ये भी लगा दिया है, देखो कैसा चलता है। अभी एक ही पौधा मेरा कद्दू का उगा है, चार बीज पांच मैंने डाले थे, अभी सिर्फ एक ही उगा है और यही मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। और इधर टमाटर भी लगा दिए हैं इसमें। और अगली।